नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir. अगर आप लोग I C R J R F S R F NET I B P S F O double A O agriculture supervisor other agriculture competitive exam की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि आज का जो हमारा टॉपिक है वो पपीता, यानी कि इसको Papaya के नाम से भी जाना जाता है। इसको आप लोग खाए भी होंगे, प्लांट्स भी देखे होंगे किस प्रकार का प्लांट्स होता है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए और इस वीडियो को अंत तक देखिए, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम चित्र के द्वारा ही आपको समझा सकते हैं और बढ़िया से दिखा सकते हैं, ठीक है। और एक एक टॉपिक को बढ़िया से डिस्कस करेंगे। और आज का जो टॉपिक है काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि इससे एग्जामों में एक या दो क्वेश्चन हर एग्जामों में पूछा गया है और आपको पपीता के बारे में विस्तृत जानकारी होनी ही चाहिए। चलिए शुरू करते हैं पपीता के बारे में। और जो हमारा वीडियो रहेगा काफ़ी शॉर्ट में रहेगा और आपको कम समय में अधिक से अधिक पॉइंटों को प्रोवाइड करवाएंगे, अधिक से अधिक जानकारी को प्रोवाइड करें करवाएंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं पपीते का सामान्य परिचय से, ठीक है। सामान्य परिचय के बारे में आप लोग देखिए यहाँ पर इसका Botanical name क्या होता है। Botanical name इसका कैरिका Papaya होता है, ठीक है। ये लैटिन भाषा का शब्द होता है और इसको इसकी जो फैमिली होती है ये कैरिकेसी होती है, ठीक है। कौन सी फैमिली होती है? कैरिकेसी फैमिली होती है इसकी पपीते की। और बात करें उत्पत्ति स्थान की, उत्पत्ति स्थान इसका उष्ण अमेरिका होता है, ठीक है। और या इसको मैक्सिको भी कह सकते हैं, दोनों में से एक देगा, चाहे उष्ण अमेरिका देगा चाहे या मैक्सिको दे सकता है। बात करते हैं क्रोमोजोम संख्या की, यानी गुणसूत्र संख्या की। टू एन बराबर अट्ठारह होता है क्रोमोजोम नंबर, ठीक है। टू एन बराबर कितना होता है? अट्ठारह होता है, ठीक है। और इसके अलावा कुछ और भी फ्रूट्स हैं हमारे जिस जिसके अंदर क्रोमोजोम नंबर टू एन बराबर अट्ठारह होते हैं, जैसे नींबू वर्गीय फल जितने भी आपके होंगे उसके अंदर टू एन बराबर अट्ठारह क्रोमोजोम नंबर होगा। उसके अलावा अनार में, अनार का जो गुणसूत्र संख्या होता है यानी क्रोमोजोम नंबर कितना होता है? टू एन बराबर अट्ठारह होता है। और बेल जो होता है, बेल के अंदर भी क्रोमोजोम नंबर कितना होता है? टू एन बराबर अट्ठारह होता है। चलिए बात करते हैं आगे, यानी कि फल के प्रकार की। फल का प्रकार क्या होता है इसका, पपी Papaya का यानी कि पपीता का। तो फल का प्रकार जो होता है सारस होता है, यानी कि इसको बेरी के नाम से भी जाना जाता है। और खाने योग्य भाग जो होता है वो मीजोकार्प होता है, यानी कि मध्य फल भीति इसकी खाई जाती है। और मध्य फल भीति मैंगो की भी खाई जाती है, ये भी याद रखेंगे कि फल का प्रकार आम का क्या होता है, मीजोकार्प उसका भी होता है ना, तो ये ध्यान देंगे। और एक चीज़ और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि पुष्पक्रम का प्रकार पूछ लेता है। पुष्पक्रम का प्रकार क्या है? तो पुष्पक्रम का प्रकार जो होता है पपीते का, तो साइमोस होगा, ठीक है। पुष्पक्रम का प्रकार क्या हो जाएगा? साइमोस होगा। अब बात करते हैं पपीता तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा है, ठीक है, और अधिक से कम से कम समय में फल देने वाला प्लांट्स भी कह सकते हैं इसको, यानी कम समय में फल देता है और अधिक से अधिक तेज़ी से बढ़ने वाला प्लांट्स होता है, यानी कि पाँच छः महीने के अंदर इसकी क्रॉप जो होती है समाप्त हो जाती है। और एक चीज़ और ध्यान देंगे, इसके कच्चे फलों से प्राप्त लेटेक्स, ठीक है, यानी कि पपेन नामक एंजाइम तैयार किया जाता है। तो जैसे ही कच्चा जो पपीता होगा, यानी कि तीन बटे चार भाग अगर आपका पपीता पक गया है तो उसमें अगर हम चीरा लगाएंगे तो उसमें एक लेटेक्स नामक पदार्थ निकलता है, जिसको हम पपेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो इसको औषधि के रूप में भी प्रयोग किया जाता है पपेन को। तो चीरा लगाने का जो सर्वोत्तम समय है, यानी कि सुबह मॉर्निंग का समय छः से लेकर नौ बजे के बीच में चीरा इसको लगाया जाता है और लेटेक्स उसमें निकलता है, उसको एकत्रित कर लिया जाता है, जिसको हम पपेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप याद रखेंगे। चलिए बात करते हैं जलवायु के बारे में, यानी कि क्लाइमेट के बारे में। तो पपीते की खेती के लिए किस प्रकार की जलवायु की आवश्यकता होती है, यानी कि जो पपीता जो है हमारा उष्ण जलवायु का पौधा है, ठीक है। किस प्रकार की जलवायु का पौधा है? उष्ण जलवायु का पौधा है, लेकिन इसको उष्ण और उपोष्ण दोनों प्रकार की जलवायु में आसानी से उगाया जा सकता है, ठीक है। यानी कि गर्म और नम दोनों प्रकार की जलवायु में इसको आसानी से उगा सकते हैं। एक चीज़ और यहाँ पे नोट करेंगे कि तापमान जो है बाईस से लेकर छब्बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान अगर है तो पपीते की वृद्धि और विकास के लिए सबसे अच्छा माना जाता है। ये बाईस से लेकर छब्बीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान जो है सबसे उपयुक्त माना गया है। और पाले के प्रति ये संवेदनशील पौधा है, ठीक है। पाले के प्रति संवेदनशील पौधा इसलिए क्योंकि ये इसकी पत्तियां जो होती हैं काफ़ी कोमल होती हैं, नाजुक होती हैं और ये गुद्देदार पत्तियां होती हैं, जिसके कारण इस पर पाले का सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। इस प्रकार की जितनी भी पत्तियां होती हैं नरम होती हैं तो उस पर पाले का प्रभाव अधिक पड़ता है, ठीक है। और एक चीज़ और इसमें ध्यान देंगे कि पपीता जो होता है ये वसा रहित फल होता है, ठीक है। किस प्रकार का फल है हमारा? वसा रहित प्रकृति का फल होता है। इसमें ये वसा एकदम नहीं पाई जाती, यानी कि जीरो परसेंट के पाई जाती है इसके अंदर वसा। और पाले से बचाने के लिए क्या करेंगे, पपीते की खेती में अगर पाले का प्रभाव अधिक हो रहा है तो इसको बचाने के लिए जीरो पॉइंट एक प्रतिशत H two S O four का छिड़काव करते हैं, ठीक है। किसका छिड़काव करते हैं? H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल का छिड़काव किया करते हैं जीरो पॉइंट वन प्रतिशत की दर से। यानी कि अगर पीपीएम में पूछेगा तो एक हज़ार पीपीएम की दर से इसका छिड़काव किया जाता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं मृदा के बारे में, यानी कि किस प्रकार की मृदा की आवश्यकता होती है पपीता की खेती के लिए। पपीते की खेती के लिए सबसे अच्छी जो मृदा मानी गई है जल निकास वाली बलुई दोमट मृदा सबसे अच्छी मानी गई है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं दोमट मृदा पपीते की खेती के लिए सबसे अच्छी मानी गई है। और वो किस प्रकार की होनी, जीव, जीवाश्म युक्त होनी चाहिए और जल निकास की उस भूमि में व्यवस्था होनी चाहिए। अगर जल निकास की व्यवस्था नहीं होगी तो उसमें पपीता की खेती जब करेंगे तो अगर पानी ठहरा रहेगा तो आर्द्र गलन यानी कि डंपिंग ऑफ लगने की समस्या सबसे ज़्यादा होती है पपीते के अंदर, ठीक है। तो इसलिए जल निकास की व्यवस्था सबसे पहले हमको करना है। और कृषि हेतु तो सर्वोत्तम मृदा आप बता ही दिए हैं दोमट मृदा, और उसका पीएच मान कितना होना चाहिए, छः से लेके आठ के बीच होना चाहिए। कितना पीएच मान होना चाहिए, छः से लेके आठ के बीच होना चाहिए। लगभग उदासीन मृदा होनी चाहिए और साढ़े छः से लेके साढ़े सात के बीच में होनी चाहिए। इस प्रकार की अगर मृदा है तो पपीते की खेती के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य करिए, क्योंकि इस प्रकार के वीडियो हमेशा हम लाते रहते हैं। चलिए आगे बात करते हैं उन्नतशील किस्में की, ठीक है। उन्नतशील जो किस्म होती है, ये इसमें जो उन्नतशील किस्म पाई जाएगी, एक मिनट, पपीते की काफ़ी उन्नतशील किस्में पाई जाती हैं। एक तो बात कर लेते हैं फल उत्पादन के लिए, ठीक है। एक है ताइवान फल उत्पादन की किस्में, ठीक है। दो प्रकार की किस्में यहाँ हम देखें देखेंगे। एक फल उत्पादन के लिए सबसे अच्छी जो किस्म मानी गई हनी ड्यू, मधुबिंदु, ठीक है, Coorg honeydew, Washington, Coimbatore one, को थ्री, को फोर, उसके बाद को six, Punjab sweet, Pusa delicious, Pusa joint, Pusa dwarf, Pusa Nanna, Surya, Panth पपीता, ठीक है, इत्यादि किस्में आती हैं। तो इस प्रकार की किस्में आपको देखने को मिले। इसके बाद एक चीज़ और देखेंगे, गृह वाटिका के लिए सबसे अच्छी जो किस्म मानी गई है वो कौन सी है, वो आपकी पूसा नन्हा हो जाएगी, ठीक है। गृह वाटिका यानी कि आप इसको कह सकते हैं कि आ, ये जो है गमलों में भी लगाने के लिए या घरों में सजावट के रूप में भी पूसा नन्हा का उपयोग किया जाता है, ठीक है। पूसा नन्हा एक प्रकार की डायोसियस वैरायटी है, ठीक है। किस प्रकार की है, डायोसियस है। दो प्रकार की वैरायटियाँ होती है, डायोसियस होती है, गाइनोडायोसियस, यानी कि जिसमें नर पौधों की आवश्यकता नहीं होती वो गाइनोडायोसियस होती है, और डायोसियस जिसके अंदर नर पौधों की आवश्यकता होती है उसको कहेंगे डायोसियस। और इसके अलावा बात करते हैं पंजाब देसी, ठीक है। पंजाब देसी एक किस्म है जो कि संतरे की रहेगी, क्योंकि इससे मिलती जुलती है, पंजाब स्वीट से मिलती जुलती है, इसलिए यहाँ पे हम इसको चर्चा कर दिए हैं। पंजाब देसी किसकी किस्म है, संतरे की। एक पंजाब छुआरा जो किस्म है ये टमाटर की हो जाएगी। और पूसा ज्वाइंट, यहाँ पूसा ज्वाइंट है, ठीक है, ये ध्यान रखिए पूसा ज्वाइंट है, ये पपीते की किस्म है, लेकिन पूसा जायंत जो है ये बरसीम की किस्म है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। उसके बाद बात करते हैं ताइवान फल उत्पादन वाली किस्में, ठीक है। ताइवान फल उत्पादन वाली किस्में कौन कौन सी हो जाएगी, नॉन यू नंबर वन, ठीक है, नॉन यू नंबर वन एक ये किस्म हो जाएगी, रेड लेडी हो जाएगी, सनराइज हो जाएगी, ताइवान सात सौ छियासी, ये ऐसी किस्में हैं जो ताइवान फल उत्पादन वाली किस्में कहलाती हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट किस्में हैं। इसके अलावा कभी-कभी पूछ लेता है कि पपीते का लाल रंग किसके कारण होता है, तो पपीते का जो लाल रंग होता है वो लाइकोपीन पिगमेंट के कारण होता है, ये भी याद रखेंगे। और कभी-कभी पूछता है कि पपीते का जो पीला रंग किसके कारण होता है, पीला रंग अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है, तो पीला रंग जो होता है पपीते का कैरिका जेंथीन के कारण होता है, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। कभी-कभी एक पूछ देता है कि इसी से रिलेटिव जो किस्में हैं, जैसे ड्वार्फ कैवेंडिश पूछ लेता है, ठीक है, ड्वार्फ कैवेंडिश किसकी किस्म है, तो ये बनाना की हो जाएगी, केले की हो जाएगी। और सूर्या सूर्या खाली पूछे, यहाँ सूर्या एक पपीते की किस्म है और उसके अलावा दो तीन चीज़ों की और किस्में हैं, जैसे सूर्या एक सूरजमुखी की भी किस्म है, एक खजूर की भी किस्म है और एक पपीता की किस्म है, ठीक है। ये तीनों आप याद रखेंगे। और पूसा सूर्या कभी कभी पूछ लेता है, पूसा सूर्या काफ़ी इंपॉर्टेंट किस्म है, ये किसकी किस्म है? मैंगो की है, यानी कि आम की है। चलिए बात करते हैं उन्नतशील किस्में। इसके अलावा पपेन उत्पादन वाली उन्नतशील किस्में कौन सी होती हैं, उभयलिंगी किस्में कौन कौन सी होती है जिसको गाइनोडाइसियस कहा जाता है, ठीक है। और पपेन उत्पादन वाली किस्में सबसे पहले देख लेते हैं। पूसा मेजेस्टी ये भी पपेन अच्छा उत्पादन करती है, को टू ये भी अच्छा उत्पादन करती है, को फाइव ये भी उत्पादन अच्छा करती है। लेकिन एक चीज़ कभी कभी पूछता है सबसे ज़्यादा पपेन उत्पादन करने वाली किस्म कौन सी है, तो आप इसमें बताएंगे कि पूसा मेजेस्टी जो है ये सबसे ज़्यादा उत्पादन करने वाली पपेन की किस्म है, ठीक है। लेकिन अगर ये गायनोडायोसियस पूछेगा, ठीक है, तब ये आप बताएंगे गायनोडायोसियस की वैरायटी जो है ये पूसा मेजेस्टी कैसी है, गायनोडायोसियस है। और को फाइव कैसी किस्म है, ये को फाइव जो है ये आपकी डायोसियस है। अगर इसमें पूछ रहा है डायोसियस में सबसे ज़्यादा पपेन उत्पादन करने वाली किस्म तो को फाइव हो जाएगी, ठीक है। अगर पूछेगा गायनोडायोसियस में सबसे ज़्यादा पपेन उत्पादन करने वाली किस्म कौन सी हो जाएगी, तो पूसा मेजेस्टी हो जाएगी। ये दोनों चीज़ें आप याद रखेंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं उभयलिंगी किस्में, ठीक है। उभयलिंगी किस्में बहुत सारी होती हैं जिसमें यानी कि नर पौधों की आवश्यकता नहीं होती है, यानी सब इसमें फीमेल फीमेल के साथ मेल फ्लावर्स भी आते हैं, है ना, उभयलिंगी इसको कहा जाता है। और इसमें पूसा डेलेसियस हो जाएगी एक किस्म, पूसा पूसा मेजेस्टी हो जाएगी, सूर्या हो जाएगी, सनराइज सोलो हो जाएगी, ताइवान सी ओ थ्री, को सेवन, रेड लेडी, कुर्ग हनीड्यू इत्यादि किस्में कैसी हैं, ये सब ये सब किस्में आ जाएंगी उभयलिंगी किस्में जिसको गायनोडायोसियस कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं सीड रेट की, यानी कि गायनोडायोसियस में जो सीड रेट लगेगा हमारा 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से लगेगा, ठीक है, 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से इसमें सीड रेट लगता है। अगर बात करते हैं कि डायोसियस किस्मों में कितना सीड लगेगा, तो डायोसियस में जो हमारा सीड रेट लगेगा 400 से लेके 500 ग्राम लगेगा प्रति हेक्टेयर, ठीक है, इसको भी आप याद रखेंगे। चलिए बात कर लेते हैं कुछ और उन्नतशील किस्में, जैसे कभी कभी पूछता है गृह वाटिका, अभी बताएं गृह वाटिका के लिए सबसे अच्छी किस्म कौन सी होती है, पूसा नन्ना होती है, है ना। इसके अलावा कभी कभी पूछ लेता है मैंगो के बारे में कि मैंगो में गृह वाटिका के लिए सबसे अच्छी किस्म कौन सी होती है, या सबसे ज़्यादा पौधे कौन सी किस्म को लगा लगा सकते हैं, ठीक है। तो आम्रपाली को लगाते हैं सबसे ज़्यादा मैंगो में, तो ये गृह वाटिका के रूप में मैंगो की जो वैरायटी है वो आम्रपाली है, ठीक है। इसका जो क्रॉस कराया गया दशहरी इंटू नीलम से, नीलम के बीच में क्रॉस कराया गया, यानी कि दशहरी जो हमारा ये फीमेल हो जाएगा, नीलम जो होता है हमारा ये मेल हो जाएगा, ठीक है। और ये ध्यान देंगे, ठीक है। इसका जो कोडिंग से आप याद कर सकते हैं डीएनए, यानी कि दशहरी क्रॉस नीलम से आम्रपाली आपकी वैरायटी तैयार हुई है, ठीक है। इसको भी आप याद रखेंगे। इसमें आपको ढाई इंटू ढाई मीटर पर पौधे लगाते हैं तो इस हिसाब से आपके पौधे लग जाते हैं एक हेक्टेयर में सोलह सौ प्लांट पौधे लग सकते हैं, ठीक है। बाकी बड़े जो पौधे होते हैं उनको दस इंटू दस पे लगाते हैं, तो यानी कि उसमें सौ पौधे ही लग पाते हैं एक हेक्टेयर में। उसके बाद चलिए बात कर लेते हैं पारस्परिक किस्में। पारस्परिक किस्में के बारे में बात कर लेते हैं कि जो पारंपरिक रूप से उगाई जाती हैं, हर जगह उगा सकते हैं इसको और अधिकतर देखी जाती हैं। तो बरवानी लाल है, वाशिंगटन है, रांची है, ये सब पारंपरिक किस्में हैं। उसके बाद नवीन किस्में जो अधिक अभी अभी रिलीज हुई हैं, जल्दी ही रिलीज हुई हैं, उन किस्मों के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। दो किस्में जैसे अभी जल्दी ही रिलीज हुई है, अर्का सूर्या और अर्का प्रभात, ठीक है। अर्का सूर्या और अर्का प्रभात दो किस्में ऐसी हैं जो नवीनतम रिलीज होने वाली किस्में हैं, ठीक है। कभी कभी पूछ लेता है ये किस प्रकार की किस्में हैं, दोनों हाइब्रिड किस्में हैं यानी कि संकर किस्में हैं और ये I I H R Hesaraghatta Bangalore द्वारा निकाली गई किस्में हैं, ठीक है। इसके अलावा पंत प्रभात कभी कभी यहाँ पूछता है कि पंत प्रभात किसकी किस्म है, तो पंत प्रभात दिया है तो पंत प्रभात हो जाएगी आपकी अमरूद की किस्म हो जाएगी, ठीक है। ये याद रखेंगे, पंत प्रभात किसकी किस्म है, अमरूद की है। चलिए आगे देखते हैं प्रवर्धन के बारे में कि प्रवर्धन इसका पपीते का किससे किया जाता है, यानी कि व्यावसायिक प्रवर्धन एक ही विधि है। आप लोग देखते हैं कि इसको पपीते को कलम द्वारा नहीं तैयार कर सकते हैं, तो इसका व्यावसायिक प्रवर्धन दो जो होता है वो बाय सीड द्वारा ही होता है, यानी कि बीज द्वारा ही इसका प्रवर्धन किया जा सकता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है। कभी कभी पूछता है, इसको घुमा के पूछ देता है कि नवीनतम विधि बताइए पपीते की लगाने की, तो नवीनतम विधि आपकी आ जाएगी ऊतक संवर्धन, जिसको टिश्यू कल्चर के नाम से भी जाना जाता है। तो नवीनतम मेथड अगर पूछेगा तो आपका ऊतक संवर्धन हो जाएगा, यानी कि टिश्यू कल्चर द्वारा इसको तैयार किया जाता है, ठीक है। और पपीता जो होता है एक प्रकार का डायसियस है, यानी कि एक लिंगी होता है, यानी कि इसमें नर और मादा दोनों अलग अलग प्लांट्स पाए जाते हैं, ठीक है। और इसके अलावा एक हेक्टेयर क्षेत्र की पौध तैयार करने हेतु लगभग 250 से लेकर 300 ग्राम बीज पर्याप्त रहता है, ठीक है। ये भी याद रखेंगे कि मतलब एक हेक्टेयर अगर पौधा आपको तैयार करना है तो 250 से लेकर 300 ग्राम बीज आपके आपकी खेती के लिए पर्याप्त रहेंगे। अगर यहाँ पे पूछ देगा गायनोडायसियस किस्मों के लिए, तो गायनोडायसियस के गायनोडायसियस वैरायटी के लिए तो बीज दर बीज दर जो होता है अलग हो जाएगा, यानी कि चेंज हो जाएगा, तो उसका आधा कर देंगे, यानी कि डेढ़ सौ ग्राम गायनोडायसियस अगर किस्म है तो उसकी उसकी बीज दर हो जाएगी, ठीक है। अभी पूछ बच्चे लोग कंफ्यूज होते हैं कि गायनोडायसियस होता क्या है, ठीक है। ऐसी किस्में जिसमें केवल मादा मादा या उभयलिंगी पौधे ही होते हैं उन्हें गायनोडायसियस कहा जाता है, ठीक है। गायनोडायसियस किसे कहते हैं? ऐसी किस्में जिनके अंदर क्या होता है, मादा या उभयलिंगी पौधे ही होते हैं, उसको क्या कहते हैं, गायनोडायसियस किस्में कहा जाता है।
चलिए शुरू करते हैं पौधे लगाने की विधि, ठीक है। पौधे लगाने की कौन कौन सी विधि सबसे अच्छी मानी जाती है? तो पौधे लगाने की सबसे अच्छी विधि जो होती है वो बाई सीड द्वारा ही लगाते हैं। तो उसके लिए हम गड्ढा सबसे पहले निर्माण करते हैं, गड्ढे का, गड्ढे खुदाई करेंगे। तो गड्ढों का आकार जो खोदेंगे तो 45 इंटू पैंतालीस इंटू पैंतालीस सेंटीमीटर रखते हैं, ठीक है। ये याद रखेंगे, गड्ढे का आकार कितना रखते हैं, पैंतालीस इंटू पैंतालीस इंटू पैंतालीस सेंटीमीटर गड्ढे का आकार रखते हैं। और गड्ढों का आपसी दूरी, ठीक है, गड्ढे से गड्ढे की दूरी कितनी रखेंगे, दो इंटू दो मीटर, यानी कि दो इंटू दो मीटर पर हम गड्ढे से गड्ढे की दूरी रखेंगे। और गृह वाटिका के लिए सबसे अच्छी जो किस्म बताए हैं पूसा नन्हा, उसकी जो डिस्टेंस हो जाएगी वो कम हो जाएगी, यानी कि एक पॉइंट दो पाँच इंटू एक पॉइंट दो पाँच मीटर ये आपका हो जाएगा पूसा नन्हा के लिए, ठीक है। ये, क्योंकि इसके पौधे छोटे होते हैं, बौने होते हैं, गृह वाटिका के लिए सबसे अच्छी जो किस्म मानी गई है। और गड्ढे में हम सबसे पहले क्या करेंगे, दस से पंद्रह किलोग्राम प्रत्येक गड्ढे के अंदर दस से पंद्रह किलोग्राम एफ वाई एम यानी कि गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट खाद 10 से 15 किलोग्राम एक गड्ढे में डालेंगे। और 200 ग्राम क्या लेना है, सुपर फास्फेट लेना है, ठीक है। एस एस पी कितना ले लेना है, आपको 200 ग्राम ले लेना है। और 50 से 100 ग्राम क्विनोलफॉस यानी कि डेढ़ प्रतिशत की चूर्ण की दर से प्रत्येक गड्ढे में आपको डालना है, ठीक है। ये क्विनोलफॉस की इसलिए होता है, दीमक नियंत्रण करने के लिए क्विनोलफॉस का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। 50 से 100 ग्राम लेना है प्रत्येक गड्ढे में, इसको मिला देना है। और उसके बाद पौध लगाने का जो समय है वो दो, यानी कि साल भर में हम दो सीजन में हम प्लांट्स को लगा सकते हैं गड्ढे में, ठीक है। रोपण करने का समय जो होगा ये, ये होगा वर्षाकालीन में और दूसरा हो जाएगा बसंतकालीन में, ठीक है। दो समय हम लगाएंगे, एक वर्षाकालीन में और दूसरा बसंतकालीन में। वर्षाकालीन में अगर प्लांट्स को हम लगाएंगे तो कौन से महीने में लगाएंगे, जुलाई से लेके अगस्त के महीने में वर्षाकालीन में लगाएंगे। और फरवरी मार्च के अंदर बसंत का, बसंत ऋतु में हम लगाएंगे, ठीक है। सबसे अच्छा जो समय माना जाता है वो आपका बसंत ऋतु में ही लगाया जाता है, यानी कि फरवरी मार्च के महीने में ही इसका प्लांट्स का रोपण किया जाता है गड्ढे में। अब खाद और उर्वरक की बात कर लेते हैं, यानी कि प्रतिवर्ष 20 से 30 किलोग्राम गोबर की खाद, ठीक है। प्रतिवर्ष कितना देना है, पच्चीस से लेकर तीस किलोग्राम गोबर की खाद, यानी कि इसके स्थान पर वर्मी कंपोस्ट का भी प्रयोग कर सकते हैं। इसको एफ वाई एम के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, फार्म यार्ड मेन्योर के नाम से भी जाना जाता है। और उसके अलावा दो सौ ग्राम यूरिया देते हैं प्रत्येक गड्ढे के लिए, हम बता रहे हैं ना, सौ ग्राम यूरिया देंगे। और चालीस ग्राम क्या देंगे, सुपर फास्फेट, जिसको एस एस पी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और सुपर फास्फेट में सोलह पर, सोलह प्रतिशत क्या पाया जाता है, फास्फोरस होता है। और बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत क्या होता है? सल्फर होता है और उन्नीस पॉइंट पाँच क्या होता है? कैल्शियम होता है, ठीक है। और उसके अलावा म्यूरेट ऑफ पोटास भी देते हैं, डेढ़ सौ ग्राम म्यूरेट ऑफ पोटास भी देते हैं। यानी कि म्यूरेट ऑफ पोटास में पोटास की मात्रा कितनी होती है? साठ प्रतिशत इसके अंदर पोटास की मात्रा पाई जाती है, ये भी आपको याद होना चाहिए। चलिए अब बात कर लेते हैं सिंचाई के बारे में। सिंचाई या अंतरासस्यन या इरिगेशन इंट्राकल्चर, ठीक है, इसको बोल सकते हैं। और इसमें ग्रीष्मकालीन के समय अगर सिंचाई करेंगे तो यानी कि गर्मियों के समय सिंचाई करेंगे तो प्रत्येक सप्ताह में सिंचाई करने की आवश्यकता पड़ती है, क्योंकि उस समय पानी की काफ़ी ज़्यादा क्षति होती है, हानि होती है और भूमि जल्दी से जल्दी सोख लेती है। उसके बाद बात करते हैं शरदकालीन समय, ठीक है। शरदकालीन यानी कि सर्दियों में सिंचाई की आवश्यकता बहुत कम पड़ती है, यानी कि पंद्रह दिन के अंतराल पर आप सिंचाई इसमें कर सकते हैं। और सिंचाई के सब सिंचाई के लिए सबसे अच्छा जो इसमें माना गया है, विधि जो मानी गई है, वो बूंद बूंद सिंचाई के द्वारा अगर आप सिंचाई कर रहे हैं सबसे अच्छी, यानी इसमें पानी की बचत भी होती है आपकी, ठीक है, कम पानी में सिंचाई भी हो, हो जाता है। इसको ट्रिकल विधि भी कहा जाता है, ठीक है, टपकेदार विधि भी कहा जाता है, ठीक है। ये जो बूंद बूंद सिंचाई विधि है ये इजराइल द्वारा विकसित की गई थी, ठीक है। सर्वप्रथम कहाँ पर ये विकसित की गई थी? इजराइल देश से विकसित की गई थी। इसको बूंद बूंद सिंचाई भी कहा जाता है। चलिए आगे बात करते हैं लिंग भेद यानी कि सेक्स आइडेंटिफिकेशन के बारे में। यानी कि जब तक पपीते में फ्लावर्स नहीं आते तब तक हम पहचान नहीं कर पाते कि कौन सा मेल फ्लावर मेल प्लांट्स है, कौन सा फीमेल प्लांट्स है, ठीक है। इन तीनों बारों इनके बारे में एकदम नहीं पहचान हो पाती है जब तक इसमें फ्लावर ना आए, ठीक है। जब फ्लावर आ जाते हैं तभी पहचान कर पाते हैं कि मतलब कौन सा फीमेल है, कौन सा नर प्लांट्स है, ठीक है। इसमें ये एक चीज़ देखेंगे कि पौधरोपण के पचास दिन बाद पुष्पन प्रारंभ होता है, ठीक है। कितने दिन बाद पुष्प आने प्रारंभ हो जाते हैं? पचास दिन बाद पपीते के प्लांट्स में पुष्प पुष्प आने प्रारंभ हो जाते हैं। और पपीता में तीन तरह के पुष्प होते हैं, ठीक है। पपीते में कितने प्रकार के पुष्प होते हैं? तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से होते हैं? मादा पुष्प होता है, नर पुष्प होता है और उभयलिंगी पुष्प होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। और मादा जो पुष्प जो होते हैं इसके जो लक्षण हैं इस प्रकार के होने चाहिए, तो आप समझ जाइए कि मतलब इसमें फीमेल फ्लावर्स हैं। ये पत्तियों के कक्ष से छोटे डंठलों पर निकलते हैं, ठीक है। कहाँ से निकलेंगे? ये पत्तियों के एकदम समीप से जो कक्ष होती हैं, पत्तियाँ जहाँ पे लगी होती हैं, वहीं से ये फ्लावर्स निकलते हैं और उन इनकी लंबाई एक से लेकर तीन इंच होती है, ठीक है। उस फ्लावर्स की लंबाई कितनी होती है? एक से लेकर तीन इंच होती है। अगर इस प्रकार के लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं तो यानी कि वो आपका फीमेल फ्लावर्स है। नर पुष्प की बात कर लेते हैं। नर पुष्प में लंबी टहनियों पर गुच्छों में लटकते हुए पुष्प आते हैं, ठीक है। लंबी टहनियों पर पुष्प जो होते हैं गुच्छों के रूप में लटकते हुए आपको दिखाई देंगे, ठीक है। और फूल छोटे और पूर्ण रूप से विकसित होते हैं, ठीक है। फ्लावर्स कैसे होते हैं? छोटे होते हैं और पूर्ण रूप से विकसित होते हैं। तो ये इस प्रकार के अगर लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आपके ये जो फ्लावर्स होते हैं नर फ्लावर्स होते हैं, यानी कि मेल फ्लावर्स होते हैं। अब बात कर लेते हैं उभयलिंगी पुष्प के। मध्यम आकार की नर और मादा के बीच के फल होते हैं और पुष्प गुच्छों में निकलते हैं। इसमें नर और मादा दोनों प्रकार के भाग एक ही पुष्प, एक ही पुष्प में विकसित होते हैं। ठीक है, इस प्रकार के अगर लक्षण आपको दिखाई दे रहे हैं तो यानी कि उभयलिंगी गायनोडाइसियस प्रकृति के फ्लावर्स पाए जाते हैं। इस प्रकार के अगर लक्षण आपको उसमें पपीते के प्लांट्स में दिखाई दे रहे हैं तो आप आसानी से पहचान कर सकते हैं कौन से मादा फ्लावर्स हैं, कौन से नर फ्लावर्स हैं, कौन से उभयलिंगी है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा है पपेन निकालना। ठीक है, पपेन निकालना या पपेन एक्सट्रैक्शन कह सकते हैं। यानी कि पपेन पहले जानते हैं पपेन कहते किसे हैं। कच्चे फलों में लंबवत कट लगा दिया जाता है जिससे इस पर दूधिया रंग का स्राव निकलता है, उसको क्या कहते हैं, पपेन कहा जाता है। ठीक है, और पपेन जो होता है पेट से संबंधित बीमारियों के काम में आने वाली औषधियों का निर्माण किया जाता है। ठीक है, सूजन और दर्द को भी कम करने के लिए भी पपेन का उपयोग किया जाता है। कुछ कुछ जगह पर जहाँ पे अगर आपके चोट वगैरह लगी है वहाँ पर अगर पपेन हम लगा दे रहे हैं तो वहाँ पे भी काफ़ी मददगार सिद्ध हुआ है। पपेन से बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, जैसे चबाने वाली जो गम होती है, चिलगम जिसको कहते हैं, उसका भी निर्माण किया जाता है। प्राकृतिक रेशम बनाए जाते हैं या रेयान का निर्माण भी किया जाता है। ऊन में अगर सिकुड़न आती है तो उसमें भी इसका प्रयोग किया जाता है। बियर के रूप में, बियर में भी इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चमड़े के निर्माण में मांस को नरम करने के रूप, नरम करने के लिए भी इसका पपेन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और बहुत सारे ऐसे औषधीय उपयोग हैं इसके जिसका पपेन का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं नब्बे दिन या तीन माह के जब फल हो जाते हैं तब इसमें पपेन को निकाला जाता है। ये देख सकते हैं पप, ये कच्चा पपीता है, इसमें ये चीरा लगाया गया है, इस प्रकार के चीरा लगा दिया जाता है। तो ये जो आपका स्राव, दूधिया रंग का स्राव दिख रहा है, तो ये आपका पपेन कहलाता है। ठीक है, एक बार में कितने चीरे लगाते हैं ये भी कभी काफ़ी एग्जामों में पूछा गया है। एक बार में कितना चीरा लगाते हैं, तो चार से लेके पाँच चीरे इसमें लगाए जाते हैं। और कितने दिन हो जाते हैं तब चीरे लगाते हैं, यानी कि हमारा प्लांट्स जो होता है नब्बे दिन का हो जाए या तीन महीने का हो जाए तब जाके इसमें चीरा लगाते हैं। और चीरे की गहराई कभी-कभी पूछता है कि चीरे की गहराई कितनी होनी चाहिए पपेन निकालने के लिए, तो चीरे की गहराई तीन एम एम रखी जाती है। ठीक है, कितनी रखी जाती है, तीन एम एम रखा जाता है। और ये भी क्वेश्चन बनता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि चीरा लगाने का सबसे अच्छा समय कौन सा है। ठीक है, चीरा लगाने के लिए सबसे अच्छा जो समय माना गया है, यानी कि सुबह मॉर्निंग का समय छः से लेकर नौ बजे के बीच में चीरा लगाने का सबसे अच्छा समय माना गया है। ठीक है, और इसके लिए पपेन जो निकलता है, यानी कि स्राव जो दूधिया रंग का निकल रहा है, तो उसके लिए किस प्रकार के बर्तन का प्रयोग करते हैं, ठीक है, या तो मिट्टी का बर्तन हो या एल्यूमिनियम का बर्तन का प्रयोग किया जाता है पपेन को इकट्ठा करने के लिए, ठीक है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन कि पपेन को इकट्ठा करने के लिए किस प्रकार के बर्तनों का प्रयोग किया जाता है, मिट्टी का बर्तन होना चाहिए या एल्यूमिनियम का बर्तन होना चाहिए। कभी कभी पूछता है कि परिरक्षण में पपेन परिरक्षण किससे करते हैं, ठीक है, कौन से, जैसे आता है पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड, ठीक है, इसके द्वारा परीक्षण किया जाता है, पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड के द्वारा पपेन का परीक्षण किया जाता है। इसको के एम एस के नाम से जाना जाता है, के एम एस के नाम से भी जाना जाता है, है ना। और के के एम एस यानी कि पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड की कितनी मात्रा लेना है, तो 350 पीपीएम की दर से इसको लेना है, यानी कि 350 एम जी कह सकते हैं प्रति लीटर, ठीक है। अगर एक लीटर आपका पपेन है तो 350 एम जी इसमें पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड मिलाकर इसको परीक्षण किया जा सकता है। और एक चीज़ और इसमें ध्यान देंगे कि पोटेशियम मेटाबाइसल्फे सल्फाइड जो होता है ये रंगहीन फलों के परिरक्षण में काम में लिया जाता है, ठीक है। और एक ग्राम यानी कि सौ एक हज़ार एम जी के बराबर होता है। एक पौधे से कभी-कभी पूछता है एक प्लांट से कितना ग्राम हम या कितने किलोग्राम हम पपेन को प्राप्त कर सकते हैं, तो एक प्लांट से हम 200 ग्राम पपेन प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी बार एग्जामों में आया है कि एक पौधे से हम कितना पपेन निकाल सकते हैं, तो एक पौधे से हम 200 ग्राम पपेन प्राप्त आसानी से कर सकते हैं। अगर बात करें हेक्टेयर की, यानी एक हेक्टेयर से कितना पपेन निकाला जा सकता है, तो एक हेक्टेयर से 160 किलोग्राम, ठीक है, 160 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से पपेन हमको आसानी से प्राप्त हो जाता है। पपेन उत्पादन के लिए सबसे अच्छी जो किस्म बताए हैं कि सी ओ फाइव, ठीक है, ये जो है किस्म ये सबसे अच्छी मानी गई है। उसके स्थान पर पूसा मेजेस्टी जो है ये भी पपेन उत्पादन के लिए सबसे अच्छी किस्म मानी गई। दो किस्में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वैरायटी हैं पपेन उत्पादन के लिए। चलिए अगला पॉइंट जो हमारा है प्रमुख कीट, ठीक है, प्रमुख कीट के बारे में अध्ययन कर लेते हैं। प्रमुख कीट इसका माहू है। माहू यानी कि सबसे भयंकर कीट होता है ये, प्रत्येक इसमें प्रत्येक फसलों में देखा जाता है माहू को। इस प्रकार के माहू आप देख सकते हैं, ये माहू कीट है, यानी कि सबसे ज़्यादा क्षति पहुंचाता है ये। यह कीट पत्तियों से रस चूसता है, ठीक है, किस प्रकार का कीट है, यानी कि पत्तियों से क्या करेगा, ये रस को चूसेगा। और यह मोजेक वायरस रोग का वाहक होता है, ठीक है, यानी कि एक पत्ती से अगर कोई किसी प्लांट में मोजेक वायरस रोग लगा हुआ है तो उससे अगर ये रस चूस कर दूसरे प्लांट पर जाएगा तो उसमें वो फैलाने का काम करेगा, प्रसार का काम करता है, ठीक है। ये पूरी पूरी फसल को इस प्रकार से मोजेक वायरस से क्षतिग्रस्त कर देता है, तो इसलिए इसको नष्ट करना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसको नियंत्रण करने के लिए क्या करते हैं, तो मिथाइल डेमेटान, ठीक है, पच्चीस सीसी, मिथाइल डेमेटान पच्चीस सीसी ये दवा लेते हैं, या इसके स्थान पर डायमेथोएट तीस ईसी, ठीक है, प्र, प्रति एम एल, एक एम एल दवा लेना है, प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर इसका स्प्रे कर देंगे, ठीक है। दोनों में से एक दवा लेंगे तो इसका छिड़काव कर सकते हैं। चलिए दूसरे कीट के बारे में अध्ययन कर लेते हैं। दूसरा जो प्रमुख कीट है हमारा सफ़ेद मक्खी, इसको बेमेसिया टेबेसी के नाम से जाना जाता है, ठीक है, बेमेसिया टेबेसी इसको कहा जाता है। तो यह कीट क्या करता है, पत्तियों से क्या करता है, रस चूसता है, रस चूसने का काम करता है। ये इस प्रकार की बेमेसिया टेबेसी टेबेसी होती है, सफ़ेद मक्खी इसको कहा जाता है, ठीक है। यह कौन सा रोग का प्रसार करती है, यह रिंग स्पॉट वायरस रोग का प्रसार करती है। कभी कभी पूछा जाता है एग्जामों में, रिंग स्पॉट रोग जो होता है वायरस डिजीज है, इसका प्रसार का काम कौन सा कीट करता है, तो ये सफ़ेद मक्खी यानी कि बेमेसी टेबेसी, बेमेसिया टेबेसी इसका रोग का प्रसार करेगी, ठीक है। इसके नियंत्रण करने के लिए क्या करेंगे, मिथाइल डेमेटान पच्चीस सीसी दवा आती है, कौन सी, मिथाइल डेमेटान पच्चीस सीसी, या इसके स्थान पर डायमिथोएट तीस सीसी, ठीक है। दोनों में से एक दवा लेना है, ना कि दोनों आप मिलाकर आप स्प्रे कर दीजिए, दोनों में से एक दवा लेना है जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। एक एम एल दवा लेना है, प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर इसका स्प्रे कर देना है, यानी कि दो से तीन स्प्रे करेंगे, एक स्प्रे में नहीं कुछ होगा, दो से तीन स्प्रे करने पे पूर्ण रूप से हमारा ये सफ़ेद मक्खी से नियंत्रण हो जाएगी फसल। अगला जो रोग है नासी जीव मूल ग्रंथि इसको कहते हैं, इसको सूत्रकृमि के नाम से जाना जाता है, नेमाटोड्स कह सकते हैं, ठीक है। ये किसके कारण होता है, ये रोग कारक का नाम है मेलोडोगाइनी स्पीसीज, ठीक है। मेलोडोगाइनी स्पीसीज के कारण ये आपका ये रोग हो जाता है, जिससे पपीते की पूरी की पूरी फसल हमारी बर्बाद हो जाती है। इसका क्या प्रभाव होता है इसकी, इसके द्वारा, इसके प्रभाव से जड़ों में गांठें पड़ जाती हैं, ठीक है। जड़ों में क्या होता है, गांठें पड़ जाती हैं और पौधा कमज़ोर हो जाता है, पीला पड़ जाता है और सूख जाता है, और फल जो होते हैं छोटे आकार के लगते हैं और पूरी पूरी फसल जो होती है हमारी नष्ट हो जाती है, ठीक है। इसके नियंत्रण करने, नियंत्रण के लिए हम क्या करेंगे, कार्बोफ्यूरॉन थ्री जी, ठीक है, कार्बोफ्यूरॉन थ्री जी एक दवा आती है, इसको फेरोडॉन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। दस ग्राम प्रति प्लांट्स, एक पौधे के लिए कितना लेंगे दवा, दस ग्राम प्रति प्लांट के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं, दस ग्राम प्रति प्लांट की दर से हम इसका उपयोग करेंगे और इसको नियंत्रण आसानी से कर सकते हैं।
ये देख सकते हैं पपीते का प्लांट्स है, इस प्रकार के लक्षण आप में इसमें दिखाई देंगे। पपीते के प्लांट्स में इस प्रकार की ये जो जड़ें होती हैं, जड़ें में गांठें पड़ गई हैं और यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी गांठें पड़ गई हैं, जिसके कारण क्या होता है, पौधा छोटा हो जाता है, बौना हो जाता है और उसकी पत्तियाँ जो होती पीले कलर की हो जाती हैं। धीरे धीरे पौधा जो होता है सूख जाता है और इसके फल जो होता है काफ़ी छोटे आकार के लगने लगते हैं और पौधा धीरे धीरे एकदम समाप्त हो जाता है। अगला जो हमारा प्रमुख रोग है उसको डंपिंग ऑफ के नाम से जाना जाता है, कॉलर रोट के नाम से जाना जाता है, स्केद गलन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये रोग कारक किसके कारण होता है? ये पेथियम एफेनिडर्मेटम, ठीक है, पेथियम एफेनिडर्मेटम ये फफूंद है जिसके कारण, या कवक कह सकते हैं, कवक के कारण ये होता है। उस कवक का क्या नाम है? पेथियम एफेनिडर्मेटम। इस प्रकार के देख सकते हैं कि प्लांट्स जो छोटे छोटे पौधे होते हैं, इनकी जड़ें धीरे धीरे गल जाती हैं, नष्ट हो जाती हैं, जिसके कारण पौधा धीरे धीरे सूख जाता है। इसमें क्या होता है, पपीते की पौधशाला की प्रमुख बीमारी है ये। पौधे छोटे छोटे पौधे छोटे छोटे पौधे नीचे से गलकर मर जाते हैं, जिसे डैम्पिंग ऑफ कहा जाता है। कैलर रोट में भूमि के पास से तने की ऊपरी छाल गलने लगती है तथा पौधे धीरे धीरे सूख जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार के अगर लक्षण दिखाई दे तो आप समझ जाइए कि डंपिंग ऑफ इसमें लगा हुआ है। इस रोग को नियंत्रण करने के लिए क्या करेंगे हम, बाग में जल निकास की व्यवस्था हो, ठीक है, जल निकास की व्यवस्था होनी चाहिए, यानी कि पपीते की जो फसल है, क्रॉप्स है, उसके अंदर जल ठहरना नहीं होनी चाहिए, जल निकास की पूर्ण रूप से व्यवस्था होनी चाहिए। रोगग्रस्त भागों को हटाकर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 0.3 प्रतिशत का लेप या छिड़काव करें, ठीक है, ये याद रखेंगे। और बोर्डो मिश्रण का पाँच अनुपात पाँच अनुपात पचास की दर से छिड़काव करेंगे, ठीक है। बोर्डो मिश्रण आपको तैयार कर लेना है, इसकी दर से आपको छिड़काव करना है, जिससे हम डंपिंग ऑफ की समस्या को दूर कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमारे चैनल पर आप नए हो, नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए। हमारे चैनल का नाम है Agri coaching by Vikas sir. अगला जो हमारा प्रमुख रोग है जिसको तना या पद विगलन रोग कहा जाता है, ठीक है, क्या कहते हैं, तना या पद विगलन रोग कहा जाता है, स्टेम या फुट रोट के नाम से भी जाना जाता है। रोग कारक यानी किसके कारण होता है, ये फाइटोप्थोरा पल्मीपोरा कवक के कारण होता है, ठीक है, किसके कारण होता है, फाइटोप्थोरा पल्मीपोरा कवक के कारण होता है। प्रबंध कैसे करेंगे यानी कि नियंत्रण कैसे करेंगे, रोगग्रस्त भागों को हटाकर कॉपर ऑक्सीक्लोराइड 0.3 प्रतिशत की दर से लेप करेंगे या इस पर छिड़काव करेंगे। इस विधि से हम इसको नियंत्रण कर सकते हैं, तना या पद विगलन को। इस प्रकार देख सकते हैं इसका जो तना है इस प्रकार का हो जाता है, इस ये लक्षण इसके प्रमुख है। तना यहाँ पे गल गया है यानी कि धीरे धीरे सड़न उत्पन्न हो रही है, तो इसको कहते हैं पद पद विगलन या तना विगलन रोग के नाम से भी जाना जाता है। तो जिस प्रकार डंपिंग ऑफ का नियंत्रण था उसी प्रकार इसका भी नियंत्रण कर सकते हैं।
चलिए अगला रोग जो हमारा प्रमुख भयंकर रोग है, पर्णकुंचन या लीफ कर्ल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। ये मोजेक वायरस के कारण होता है, रिंग स्पॉट के नाम से भी जाना जाता है। इसका जो वाहक है यानी कि माहू, इसको फैलाने का काम करती है, प्रसार का काम करती है, ठीक है। इस प्रकार का प्लांट्स ऊपर से दिखाई देगा, यानी कि पत्तियां इसकी ऐंठ जाती हैं और मुड़ जाती हैं, कठोर हो जाती हैं, पौधे पौधे की पत्तियां छोटी हो जाती है, पौधा जो होता है बौना दिखाई देता है, ठीक है। इस प्रकार के अगर लक्षण दिखाई दे रहा है तो यानी कि उसके अंदर पर्णकुंचन या लीफ कर्ल या रिंग स्पॉट नामक बीमारी हो गई है। अब रोग रोग कारक इसका प्रमुख है वायरस के द्वारा हो रहा है, ठीक है। वाहक कौन है? सफ़ेद मक्खी हो, सफ़ेद मक्खी है, यानी कि यही फैलाती है सफ़ेद मक्खी, बेमेसिया टेबेसी इसको कहा जाता है सफ़ेद मक्खी को। प्रबंध कैसे करेंगे? प्रबंध यानी कि नियंत्रण के लिए डाइमिथोएट तीस सीसी दवा लेंगे, ठीक है। इसके स्थान पर इमिडाक्लोप्रिड दवा भी ले सकते हैं, ठीक है। एक एक एम एल दवा लेंगे प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर इसका स्प्रे कर सकते हैं। रिंग स्पॉट विषाणु से प्रतिरोधी किस्में, ठीक है। अगर पर्णकुंचन या लीफ कर्ल या रिंग स्पॉट से कुछ प्रतिरोधी किस्में हैं, अगर आप उनको लगा रहे हैं तो उसमें ये इस प्रकार का रोग यानी कि बीमारी नहीं लगेगी। जैसे सन अप और रेनबो, ये दो किस्में ऐसी निकाली गई हैं जो पर्णकुंचन यानी कि लीफ कर्ल और मोजेक वायरस के प्रतिरोधी किस्में हैं। चलिए हमारे अंतिम टॉपिक, अंतिम पॉइंट पर चलते हैं, तुड़ाई और उपज की बात कर लेते हैं। तो उपज जो होती है 40 से 50 किलोग्राम प्रति पेड़, ठीक है। एक पेड़ से कितनी उपज प्राप्त होती है? 40 से 50 किलोग्राम प्रति पेड़, यानी कि अगर हम बात करते हैं प्रति हेक्टेयर की, तो प्रति हेक्टेयर में हमारा 35 से लेके 60 टन, ठीक है, 35 से लेके 60 टन प्रति हेक्टेयर उपज हमको आसानी से प्राप्त हो जाती है एक हेक्टेयर की। अगर प्रति पेड़ पूछ रहा है एग्जाम में तो 40 से लेके 50 किलोग्राम प्रति पेड़ हमको उपज आसानी से मिल जाती है। बात करते हैं पपेन की, यानी कि एक पेड़ से हमको 200 ग्राम पपेन आसानी से प्राप्त हो जाता है। कितना प्राप्त होता है? 200 ग्राम एक पेड़ से प्राप्त हो जाता है पपेन की मात्रा, ठीक है। अगर हम बात करें कि एक हेक्टेयर की बात करें तो एक हेक्टेयर में हमको पपेन कितना प्राप्त होता है? 160 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से पपेन प्राप्त हो जाता है। अब बात करते हैं भंडारण की। भंडारण 13 से लेकर 14 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर एक से लेके दो सप्ताह तक हम भंडारित किया कर सकते हैं, ठीक है। अगर टेम्परेचर कितना रखेंगे, 13 से लेकर 14 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर हम एक से लेकर दो सप्ताह तक हम आसानी से भंडारित कर सकते हैं इसको, ठीक है। आज का टॉपिक हमारा यहीं समाप्त होता है। अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और इसी प्रकार के हॉर्टिकल्चर के जितने भी चैप्टर हैं, फ्रूट फ्रूट से ट्रॉपिकल है, सब ट्रॉपिकल है या टेम्परेट है, तीनों तीनों सब तीनों विषयों पर हम प्रत्येक दिन एक एक वीडियो लेके आते रहेंगे। जै आप लोग अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, जैसे ही हम कोई वीडियो बनाएंगे तो आप पर नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा। आज का टॉपिक हमारा यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद।